दोस्तों, आज हम बनाएंगे पनीर से एक ऐसा हेल्दी नाश्ता जिसके आगे बच्चे बाज़ार के पिज़्ज़ा बर्गर भी भूल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए लेंगे एक कप गेहूं का आटा, उसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, खड़ा जीरा, काली मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी और चिली फ्लेक्स। इन सारी चीज़ों को डाल करके हम यहाँ पर एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। स्मूथ बैटर को तैयार करते समय आप ध्यान रखें कि पानी को एक साथ ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें। आप यहाँ पर देख सकते हैं बनाते समय या घोल को घोलते समय मैंने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डाला है और इसे इतनी अच्छी तरह से हम हम इसे मिलाएंगे कि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहें और गुठलियाँ ना रहें। तो हमारा बैटर रेस्ट हो रहा है, तब तक एक फिलिंग बनाते हैं, जिसके लिए लेंगे हम आधा कप पनीर। पनीर को मैंने यहाँ पे कद्दूकस पे ग्रेट कर लिया। इसके साथ डालेंगे और सब्जियाँ आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें। मैंने यहाँ पर लिया है कद्दूकस किया हुआ गाजर, शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, नमक इसके साथ डाला है चटपटा होने के लिए चिली फ्लेक्स का ये जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। और इन सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से हम लोग मिला लेंगे। इसमें मैंने डाला है यहाँ पर वन फोर्थ कप के करीब कॉर्न। कॉर्न बच्चों का फेवरेट भी होता है और ये नाश्ते में कॉर्न से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हमारा आटा का घोल रेस्ट हो चुका है। एक नॉन स्टिक का हम तवा ले लेंगे, उसके ऊपर हम हल्का हल्का तेल लगा देंगे। इसके बाद ये देखिए हमारा जो घोल है, घोल की कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं, न ज़्यादा गाढ़ा है न ज़्यादा पतला है। अब यहाँ पर भर करके एक से डेढ़ चम्मच के करीब लेंगे और यहाँ पर एक पतला पैन जैसा बना लेंगे। यहाँ पर जब ऊपर से सब सेट हो जाए तब इसे पलट करके नीचे गोल्डन होने तक हम इसे सेकेंगे और ऊपर के हिस्से में यहाँ पर लगाएंगे सॉस और जो हमने फिलिंग तैयार की थी उसे हम लोग यहाँ पर लगा देंगे। लगाने के बाद इसे हम लोग मोड़ देंगे। ज़्यादा थोड़ा कम ही जब ये सिकाए या सॉफ्ट रहे उसी समय हम लोगों को इसे मोड़ देना है। अगर ज़्यादा सिक जाएगा तो मोड़ने में असुविधा होगी। और इस तरह से देखिए हमने अपने नाश्ते को यहाँ पर मोड़ करके फिलिंग को इसके अंदर ढक दिया है और अब पलट करके क्रिस्पी होने तक हम इसे सेक लेंगे। आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पर नए हैं तो वीडियो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और bell icon दबाना न भूलें। ऐसी बहुत सारी हेल्दी और tasty recipe मैंने अपने चैनल पर अपलोड की है, एक बार आप उस पर चेकआउट करें और वीडियो को देख करके अपना फीडबैक कमेंट में ज़रूर दें। और ये नाश्ता बच्चों को एक बार बनाएं, टिफ़िन में या लंच बॉक्स में दें। बच्चे इस इसे खा करके पिज़्ज़ा बर्गर भी भूल जाएंगे, क्योंकि ये नाश्ता इतना हेल्दी और tasty बनता है आप लोगों ने देखा होगा मार्केट में जो टाकोज मिलते हैं वो मैदा या किसी भी चीज़ के, लेकिन इस तरह से आप गेहूं के आटे का घर में टाकोज बना करके अपने बच्चों को दे सकते हैं और एक इंटरेस्टिंग recipe आप जो है बच्चों को अपने खिला सकते हैं। और ये बिल्कुल हेल्दी है, इसमें बहुत ज़्यादा तेल मसाला इन सारी चीज़ों को इस्तेमाल नहीं हुआ है। तो नाश्ते को बनाइए, खाइए और शेयर कीजिए।